को जो उभरते हुए हमारे लोग हैं, जो समाज के लिए दिन रात खड़े रहते हैं, आप इसी तरीके से उनको अगर जो प्रताड़ित करेंगे तो इस तरीके से तो हमारे समाज का और दमन ही हो रहा है। जो
अब ये तो नहीं कह सकते योगेश नहीं योगेश भाई ने पत्थर बरसाए हैं। योगेश भाई के ऊपर में जो भी कह रहे हैं कि योगेश भाई 200 लड़के होके 200 पत्थर फिकवाते हैं, इतना कच्चा आदमी है क्या वो?
योगेश भाई को दोषी बनाकर बहुत ही गलत कृत्य किया जा रहा है, उनकी छवि को धूमिल किया जा रहा है। ऐसा नहीं होना चाहिए। योगेश भाई एक बहुत ही सच्चे और निष्ठावान कार्यकर्ता हैं और समाज के हर सुख दुख में एक साथ खड़े रहते हैं।
समाज इसलिए
पुलिस पे जो पथराव हुआ है उस चीज को लेकर क्या कहोगे? पुलिस के तीन लोग वहाँ पर घायल हुए हैं, दो कोतवाल, एक अन्य पुलिस कर्मचारी और भी हैं, वो घायल हुए हैं।
आप ए,
नमस्कार, आप देख रहे हैं dainik roorkee. आपको पता है अभी हम रुड़की रामनगर स्थित रविदास मंदिर पर खड़े हैं और आप मेरे पीछे देखते हैं रविदास सेना के जो युवा विंग के यहाँ पर सदस्य पदाधिकारी है, दलित समाज के लोग हैं, वो हमारे साथ हैं। आज यहाँ पर इन्होंने प्रेस को इनवाइट करा है। क्या इनकी मांगे हैं, क्या ये मीडिया से कहना चाहते हैं शासन प्रशासन को, हम बात करेंगे जो यहाँ पर लोग एकत्र हैं उनसे, आइए जानते हैं। जी सर, क्या कहना चाहेंगे जिस तरह से आप यहाँ पर आज एकत्र हुए हैं रविदास मंदिर पर, क्या मांगे हैं आपकी सरकार से?
हमारी सरकार से सिर्फ इतनी मांग है कि मामले की निष्पक्ष जाँच करें।
कौन से मामले की बात कर रहे हैं पहले तो आप ये बताइए।
हम बेलडा प्रकरण की बात कर रहे हैं, जिसमें कि एक स्थिति बन गई थी जिसमें दो समाज आपस में आमने सामने हो गए थे। उसमें जो व्यक्ति गुजरा है, अब उसका कारण तो ये पता नहीं क्या है, लेकिन वो व्यक्ति भी चला गया और प्रशासन ने एक तरफा कार्रवाई करते हुए, उनका ध्यान न करते हुए, ना उस परिवार का ध्यान करते हुए, जो परिवार के सहायक लोग थे उन्हीं को ही अभियुक्त बना दिया है। ये उसमें हमारी मांग है प्रशासन से कि वो दोनों तरफा कार्रवाई करें और एक तरफा कार्रवाई ना करें। बिल्कुल
मुकदमा प्रशासन ने दोनों तरफ लिखा है। जो राष्ट्रीय आपके आयोग के यहाँ पे एससी आयोग के चेयरमैन भी पहुँचे थे, उपाध्यक्ष वहाँ आए थे, वाइस चेयर, उन्होंने भी कहा है कि भाई उनको आठ लाख रुपए दिए जाएं और उनकी जो मुकदमा किया जाए, सीबीसीआईडी की जांच भी गई है, उस चीज को लेकर आप क्या कहोगे?
हमारा कहना यह है कि उन्होंने अगर जो ये मांग मांगी है तो ये स्वागत योग्य मांग है, लेकिन उसमें एक हमारे भाई हैं योगेश प्रमुख जी, जिनको अननेसेसरी दबाव बना के मुख्य अभियुक्त बनाया गया है। हमें वो इतने सामाजिक आदमी है, समाज के हर दुख सुख में खड़े रहते हैं। और हमारा कहने का मतलब यह है कि अगर जो मान लो आप इसी तरीके से समाज के लोगों को, जो उभरते हुए हमारे लोग हैं, जो समाज के लिए दिन रात खड़े रहते हैं, आप इसी तरीके से उनको अगर जो प्रताड़ित करेंगे तो इस तरीके से तो हमारे समाज का और दमन ही हो रहा है। जो दो चार प्रमुख लोग हैं जो किसी तरह प्रयास कर रहे हैं, हमारे समाज के लिए अच्छा कार्य कर रहे हैं, उनके साथ बहुत दमनकारी नीति अपनाई गई है। इसलिए हमारा कहने मांग ये है कि इसकी जाँच करें, अच्छी तरह जाँच करें और एकदम से जल्दबाजी ना करें प्रशासन।
देखिए, आपको बताया जो यहाँ पर लोग खड़े हैं साफ तौर पे कह रहे हैं कि योगेश कुमार जो उस प्रकरण में जिसने मुख्य आरोपी जिसने पुलिस ने पाया है, बताया जा रहा है कि जो वहाँ पर प्रकरण हुआ है ये सिर्फ योगेश के और अन्य लोगों के खिलाफ जो मुकदमा दर्ज करा है उनके खिलाफ नहीं होना चाहिए। तो साफ तौर पे कह रहे हैं भाई जो दोषी है सिर्फ उनके खिलाफ कार्रवाई हो, जो दो दोषी नहीं है उनके खिलाफ ना कार्रवाई हो, इस तरह की ऐसी मांग है। जी क्या कहना चाहेंगे जिस तरह से बताया कि भाई जो योगेश कुमार है वो बिल्कुल इस प्रकरण में दोषी है?
बेचारे इस मामले में नहीं है। जी, वो आदमी बिल्कुल अच्छे आदमी बेचारे सामाजिक कार्यकर्ता हैं और वो उनका इस मामले में कोई लेन देन नहीं है।
लेकिन जो पुलिस ने मामले कुछ लोगों पे दर्ज करे हैं, साफ तौर पे पुलिस कह रही है एविडेंस है, योगेश थे वहां पर, योगेश ने दंगा भड़काया उस गांव में।
नहीं, ये गलत बात है बिल्कुल, ये बिल्कुल गलत बात है। वो आदमी ऐसे नहीं है बेचारे, सामाजिक आदमी सामाजिक कार्य करते हैं, समाज के लिए काम करते हैं। वो मांग यही है कि उस आदमी को निर्दोष साबित करा जाए और उसका काम उसमें है नहीं है बिल्कुल।
तो अब क्या मांग है आपकी? चलिए, साफ तौर पे कह रहे हैं भाई योगेश निर्दोष है, योगेश कुमार पे किसी प्रकार का कोई मामला नहीं आना चाहिए। यदि पुलिस आपकी मांगे नहीं मांगती, प्रशासन आपकी मांगे नहीं मांगता, तो फिर आकाश जी फिर कैसे क्या कहना चाहेंगे उसके
नहीं, हम तो यही कह रहे हैं कि हम कोई अपनी ज़बरदस्ती तो कर नहीं सकते हैं, होना होना तो एक कानून के दायरे में ही है, लेकिन ऐसे ना करें कि भी जो एक तरफा कार्रवाई हो जाए। हमारा कहने का मतलब ये है कि इसकी निष्पक्ष जांच हो बिल्कुल, और ये जो भी सच है सामने आना चाहिए समाज।
अच्छा, जांच तो चल रही है तो फिर उसमें क्या दिक्कत है फिर आप?
जैसे कि प्रकरण हुआ होते ही मतलब तब तक तो एविडेंस भी सब इकट्ठे नहीं करे गए थे, तो उसे मुख्य कैसे बना दिया गया, ये मेरा कहने का मतलब है। और बाद में जब अनुसूचित जाति आयोग के जो यहाँ आए थे, उन्होंने भी दबाव बनाया, उन्होंने बात करी, तब जाके दूसरे पक्ष पे कुछ एफआईआर दर्ज हो पाई है, नहीं तो एक तरफा हमारे ही समाज के लोगों पे एफआईआर दर्ज हुई थी।
चलिए,
और जबकि हमारा ही बच्चा, वो बेशक एक्सीडेंट हो या उसके साथ कोई अनित हुआ हो, हमारा ही बच्चा उसमें भुक्तभोगी है और हमारा ही समाज है, तो समाज के चार लोग साथ में खड़े होने लग जाएं तो उसका ये मतलब नहीं कि आप इस तरीके से एकदम से दमन करेंगे, उन्हें कुचलेंगे। मेरा कहने का मतलब सिंपल ये है।
तो साफ तौर पे कह रहे हैं भाई दलित समाज जो है वो एकजुट है और किसी प्रकार की दलित समाज के साथ किसी प्रकार का कोई अप्रत्याश नहीं साबित हो पाएगा तो वहां पर किया जाएगा, इस चीज को लेकर कह रहे हैं। जी क्या कहना चाहेंगे?
मैं तो ये सरकार और शासन से यही कहना चाहूँगा कि जो भी हो रहा है हमारे साथ साथ बहुत गलत हो रहा है। समाज हर जगह हमारे समाज को दबाया जा रहा है, कुचला जा रहा है। एक दिन ये समाज इकट्ठा हो गया तो इस देश में खड़ा हो गए, अपनी आवाज़ बुलंद करके इकट्ठा हो गए, इस शासन और सरकार के साथ खड़ा होगा, लड़ाई लड़ेगा कि हमारे समाज को ना दबाया जाए। सभी सरकारी अधिकारियों से निवेदन है कि किसी भी किसी भी तरह के जो भी निष्पक्ष
निर्दोष बिल्कुल निष्पक्ष जाँच की मांग कर रहे हैं। जी क्या कहना चाहोगे?
मैं ये कहना चाहूँगा, हमारे योगेश भाई जिन पर ये एक तरफा मुकदमा किया जा रहा है, ये मुकदमा आप एक तरफा ना करके आप पहले जाँच करें, जाँच के बाद ही आप। हमारे योगेश भाई ने कभी कोई ऐसा काम नहीं किया। योगेश भाई एक सामाजिक कार्यकर्ता हैं, समाज का के लिए उन्होंने काम किया है और हमेशा वो समाज के लिए दिन रात किसी भी समय उनको बुलाया जाए वो हमेशा खड़े रहते हैं। पर समाज भी आज उनके लिए इकट्ठा हुआ है। समाज इसलिए
पुलिस पे जो पथराव हुआ है उस चीज को लेकर क्या कहोगे? पुलिस के तीन लोग वहाँ पर घायल हुए हैं, दो कोतवाल, एक अन्य पुलिस कर्मचारी और भी हैं, वो घायल हुए हैं।
आप ए, एक बात बताइए, एक बात बताइए, आप आप उनको चिन्हित कीजिए। आप ये तो नहीं कह सकते योगेश नहीं योगेश भाई ने पत्थर बरसाए हैं। योगेश भाई के ऊपर में जो भी कह रहे हैं कि योगेश भाई 200 लड़के होके 200 पत्थर फिंकवाते हैं, इतना कच्चा आदमी है क्या वो? आप ये कहते हैं कि योगेश भाई ने पत्थर बरसाए हैं, योगेश भाई के आदमियों ने पत्थर बरसाए हैं, कौन साबित कर देगा ये योगेश भाई के आदमी है ये?
तो पुलिस ने क्यों लिखे फिर मुकदमे ऐसे?
मुकदमे लिख रहे हैं। आप ये भी देखिए, उन्हीं के आदमी पुलिस के साथ में डंडे लेकर, लाठियाँ लेकर, धारोधार तलवारें लेकर हमारे आदमियों के ऊपर किस तरह बरसा रहे हैं। उनमें कोई कह देगा कि ये योगेश भाई के आदमी है? कौन कहेगा? योगेश भाई के ऊपर एक तरफा मुकदमा करके उनको एक टारगेट किया जा रहा है। किसी समाज को एक तरफा दबाने का मतलब यह है कि समाज को जो लेके चलता है अगर उसी को दबाएँगे तो आगे कौन नेता खड़ा होगा? जो समाज के लिए काम करता है अगर उसी को दबाना शुरू कर देंगे, हमारे जो आज एक तरफा समाज, आप ये देखिए पंद्रह,
अच्छा, तो वो लोग कौन थे जो रोड समाज के घर में गए, उन्होंने वहाँ तोड़ फोड़ करी, खुले तौर पर घर में घुसे?
एक बात बताइए, आप इसकी जाँच करवाइए ना, आप इसकी जाँच करवाइए। आप ही के अगर वो अपने आदमियों को, दस आदमियों को उन्होंने कह दिया कि भाई उनके आदमी के साथ में मिलके आप अपने घर में थोड़ा बहुत ये नुकसान करो, हम उनके ऊपर मुकदमा लगा देंगे। पचास किलो सोना, पचास किलो चांदी उनके ऊपर में मुकदमा लगवा रहे हैं। कहाँ से आ गया इतना इतना सोना चांदी? कहाँ से आ गया इतना सोना चांदी? कौन कहेगा कि भाई सोना चांदी? चमार भी इतना वो रखते हैं भाई कि सोना चांदी अपने घर में भी सब मेहनत करते हैं, सब अपने उसी।
जी आप बताइए क्या कहना चाहेंगे जिस तरह से आ जाइए आगे आ जाइए, क्या कहना चाहेंगे जिस तरह से बता रहे हैं भाई ये जो योगेश?
मैं सरकार से सिर्फ एक ही अपील करता हूँ कि इस प्रकरण में योगेश भाई को दोषी बनाकर बहुत ही गलत कृत्य किया जा रहा है, उनकी छवि को धूमिल किया जा रहा है। ऐसा नहीं होना चाहिए। योगेश भाई एक बहुत ही सच्चे और निष्ठावान कार्यकर्ता हैं और समाज के हर सुख दुख में एक साथ खड़े रहते हैं। इस तरह से उन पर इस तरीके के एलिगेशन लगाना कोई उचित का, काम नहीं कर रही है सरकार और यहाँ का शासन और प्रशासन। मेरी सिर्फ सरकार से एक ही अपील है कि योगेश भाई के ऊपर जितने भी झूठे मुकदमे लगाए गए हैं उन सबको आप वापस लीजिए और जो दोषी हैं उनको सजा दीजिए और निर्दोषों को बरी कीजिए।
तो साफ तौर पे यहाँ पे जो लोग हैं योगेश कुमार के पक्ष में यहाँ पे नारेबाजी कर रहे हैं और कह रहे हैं कि भाई यहाँ पर जो लोग हैं साफ तौर पे कह रहे हैं भाई निष्पक्ष।
निष्पक्ष जांच होनी चाहिए। बेलडा प्रकरण में कोई भी जो दोषी है उनको सजा होनी चाहिए, निर्दोष को बिल्कुल भी सजा नहीं होनी चाहिए। साफ तौर पे कह रहे हैं इस मामले में जो पुलिस योगेश का नाम सामने ला रही है उसका नाम बिल्कुल सामने नहीं आना चाहिए।